नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. आप दुकानदार हैं, चाहे आपका छोटा दुकान हो या बड़ा सा मॉल हो, पर अगर ग्राहक आए और सामान देखकर चले जाएं, कुछ खरीदे ही नहीं, या फिर आते तो हैं पर सिर्फ मोल भाव कर लेते हैं या उधार लेना चाहते हैं या फिर आते ही नहीं, आप परेशान हैं कि इतने सारे पूंजी लगाकर, इतने स्टाफ रखकर, इतना आ, सब कुछ करने के बाद अगर ग्राहक ना आए, सामान बिके ही ना, तो मन छोटा हो जाता है। आज हम आपको एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे जो न सिर्फ केवल ग्राहक को खींचेगा बल्कि आपका सामान भी बिकेगा और आपके ग्राहक और बढ़ते चले जाएंगे। तो आज एक छोटा सा प्रयोग जो आपके सोए हुए भाग्य को जगा सकता है, क्योंकि आज जिस टोटके को हम बताएंगे वो आपके जीवन के बहुत सारे दुखों को दूर करेगा। तो आज जिस टोटके के बारे में बताएंगे उसके लिए आपको चाहिए होगा एक पीला रंग का कपड़ा और इसके साथ ही पीला धागा या काला धागा ले लें। पीले कपड़े के साथ काला या पीला धागा। अब आपको शुरू करना है टोटका। ये प्रयोग आप किसी भी शनिवार के दिन कर लें, शनिवार या मंगलवार। अगर व्यापारी हैं, लगातार नुकसान हो रहा, ग्राहक आते नहीं, आपको लगता है किसी ने आपकी दुकान बांध दी है, तो आप इस नुकसान से बचने के लिए लहसुन के एक छोटा सा प्रयोग करें। व्यापार स्थल के मुख्य दरवाजे के ऊपर पीले रंग के कपड़े में चार या फिर सात, जैसे पाँच है, छः है, सात है, कोशिश करें सात लहसुन रख लें। लहसुन की कली एक एक करके, पूरा बड़ा वाला लहसुन नहीं, एक एक कली निकाल के रख लें, उसको कवर नहीं हटाना कली से। अब पीले कपड़े में रखकर इसको पीले धागे से या काले धागे से इस कपड़े को बांध दें। अब जो आपका दुकान है उसके दरवाजे के बाहर की तरफ से लटका दें। व्यापार में हो रहा नुकसान समाप्त होगा, व्यापार चलने लगेगा और आप देखिएगा फिर ग्राहक भी आने लगे हैं। एक और काम करें, शनिवार रविवार के दिन अपने दुकान का जो बाहरी एरिया है झाड़ू नहीं लगवा कर पहले पानी डलवाएं, फिर झाड़ू लगवाएं, फिर देखिए चमत्कार। धन्यवाद।